दिल्ली शराब नीति घोटाले मामले में फंसे आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह को लेकर इस वक्त की बेहद बड़ी खबर सामने आ रही है। जानकारी दे दें कि संजय सिंह ने दिल्ली उच्च न्यायालय में जमानत याचिका दायर की है। कोर्ट ने अब संजय सिंह की जमानत याचिका को सुनवाई के लिए स्वीकार कर लिया है। आज सोमवार को दिल्ली हाईकोर्ट में इस मामले पर अहम सुनवाई होने जा रही है। जी हां, आज जस्टिस स्वर्णकांत शर्मा के समक्ष सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया गया है। बता दें आपको कि बीते साल 2023 में 4 अक्टूबर को प्रवर्तन निदेशालय ने संजय सिंह के आवास पर छापेमारी की थी। संजय सिंह से तकरीबन 10 घंटे तक पूछताछ की, लेकिन संतोषजनक जवाब नहीं मिले तो संजय सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया और अब तक वह इस मामले में तिहाड़ जेल में कैद हैं। मालूम हो कि संजय सिंह ने खुद को जमानत याचिका खारिज करने के लिए निचली अदालत के 22 दिसंबर 2023 के आदेश को चुनौती दी है। निचली अदालत ने कहा था कि उनके खिलाफ मामला वास्तविक है, लेकिन अब वह दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ पहुंच चुके हैं। देखना होगा कि आज आखिरकार संजय सिंह को राहत मिलती है या फिर नहीं। दूसरी ही तरफ मनीष सिसोदिया भी जेल में कैद हैं और मनीष सिसोदिया बीते साल फरवरी के महीने से जेल में बंद हैं और अब तक उन्हें भी राहत नहीं मिली है और इनके अलावा तीन समन भेजे जा चुके हैं। सीएम arvind kejriwal को गिरफ्तारी की तलवार उन पर भी लटक रही है। तो आम आदमी पार्टी लगातार ईडी के समन को चुनौती देती हुई भी नजर आ रही है। इसके अलावा संजय सिंह राज्यसभा के चुनाव लड़ने जा रहे हैं और ऐसे में जल्द से जल्द वह नामांकन दाखिल करेंगे और जेल से चुनाव लड़ते हुए भी वह देखे जा सकते हैं। फिलहाल आ, सभी की नजरें टिकी हुई हैं कोर्ट के फैसले पर। आज कोर्ट क्या कुछ अहम फैसला सुनाएगी, आ, ये जानने के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।